अगर आपके पास बहुत ज़्यादा बर्डन हो तो क्या आप रेस्ट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो अपने बर्डन को कैसे रिड्यूस करना है? बर्डन को रिड्यूस करने के लिए जो दिन भर की एनर्जी होती है उसे हमें रिमूव करना है, उसे कट करना है। अप्रॉक्सीमेटली आप दिन में ऑन एन एवरेज करीब 10 से 20 लोगों से मिल लेते हैं। आपके ऑफिस में कुछ लोग होते हैं, आपके रिलेटिव्स में कुछ लोग होते हैं, आपके बिजनेस एसोसिएट्स होते हैं। और फिर जब मैंने आपको शुरू में बताया कि सोशल मीडिया के थ्रू तो आप कई हंड्रेड लोगों से मिल लेते हैं। और सोशल मीडिया में क्या होता है कि मैं यह कर रहा हूँ, मैं वो कर रहा हूँ, मेरे साथ यह प्रॉब्लम चल रही है, तो दुनिया भर की बातें आप सुन और समझ लेते हैं। इससे क्या होता है, आप एनर्जी वाइज कनेक्ट हो जाते हैं इन सब लोगों से और एक एनर्जी कनेक्शन बन जाता है। तो क्या उस एनर्जी को लेकर के आप चैन की नींद सो पाते हैं? नहीं सो पाते। विजुअलाइज कीजिए कि हर इंसान जिससे आपने बात करी, हर वो इंसान जिससे आपने बात करी, धागे की फॉर्म में एक एनर्जी लाइन उससे क्रिएट हो गई है। उस एनर्जी लाइन को विजुअलाइज कीजिए, एक साथ समझिए कि आपकी बेली बटन से, नाभि स्थान से वह एनर्जी लाइंस का एक गुच्छा जा रहा है उन तमाम लोगों तक। हंसिएगा नहीं, यह एक बहुत ही अच्छा उपाय है और टेस्टेड और एकदम ट्रस्टेड उपाय है। इसे करके देखिएगा। जितने भी तमाम लोग हैं आपके आसपास जो दिन में आपसे कनेक्शन बना चुके हैं, उनसे आप विजुअलाइज कीजिए कि यह गुच्छा उन तक जा रहा है, एक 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 धागा उस उस इंसान तक जा रहा है और कनेक्ट हो रहा है। उस गुच्छे को आपने कट करना है एक विजुअलाइज किए हुए नाइफ से। इसे एनर्जी कट कहेंगे कि जितने भी लोगों से आपने बातचीत करी, जितने भी लोगों से आपने लेन देन किया, उनसे एनर्जी कट आपने कर दी। इस पूरे इंसिडेंट में आपको अप्रॉक्सीमेटली 30 सेकेंड्स चाहिए। तो सोने से पहले 30 seconds is not a big deal. आप इसको कीजिए और फिर देखिए कि कितनी कमाल की नींद आपको कुछ ही मिनट्स में आ जाएगी। तो ऐसा करने से आपको बहुत बेनिफिट होगा।